Hello friend, welcome to our YouTube channel math solution. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग गुणनखंड ज्ञात करना सीखेंगे और ये टाइप नंबर चार है। अभी तक आपने तीन टाइप को नहीं देखा तो आप लोग हमारे चैनल पर जाके जरूर देखें, क्योंकि हर एक टाइप में हर एक तरह के प्रश्न को बताया गया है। ये भी टाइप चार के प्रश्न है। इसमें क्या है, यहाँ पर भी माइनस रहेगा और यहाँ प्लस रहेगा, तो इसको किस तरह सेटिंग करेंगे वो आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो यहाँ पर लिखा गया है तीन एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स प्लस चार, इसको हम लोग क्या करना है, गुणनखंड बनाना है। देखिए अब यहाँ पर अचर पद में देखना है क्या है, सॉरी अचर पद यहाँ है चार है और ये एक्स स्क्वायर का गुणांक में कितना है तीन, इन दोनों को गुना कर देना है। तो यहाँ चार और तीन को जब गुना करते हैं तो हमें कितना आता है बारह। अभी हमको यहाँ पर कितना आ गया बारह। इस बारह को हमको इस प्रकार तोड़ना है कि हमें वो जो तोड़ने के बाद आएगा उसको जोड़ने या घटाने के बाद हमें कितना आना चाहिए, आठ आना चाहिए, यानी माइनस आठ आना चाहिए। तो हम लोग पहले बारह को तोड़ लेते हैं। दो से करेंगे दो छक बारह, फिर दो से करेंगे दो तिहाई छः। इस बारह को हम लोग लिख सकते हैं दो गुना दो गुना तीन लिख दिए हैं। अब देखिए इसको आप लोग इस प्रकार लिखिएगा कि आपको यहाँ पर जोड़ने या घटाने के बाद आठ पूरना चाहिए। तो इसको एक तरीका ये है, दो लिखेंगे और यहाँ इस दोनों को गुना करेंगे दो तिहाई छः, यानी दो और छः के रूप में भी लिख सकते हैं। दो और छः को जोड़ते हैं तो आठ पुर जाता है और दो और छः को घटाते हैं, दो में से छः गया तो चार हो जाता है, यानी दो और छः को जोड़ना पड़ेगा। अब देखिए यहाँ तो हमें माइनस आठ पूछ रहा है तो इसलिए दोनों को माइनस में लिखना पड़ेगा, माइनस दो माइनस छः तो बराबर कितना होता है माइनस आठ होता है ना। और दो और छः को गुना करते हैं तो हमें बारह भी पुर जाता है। अब देखिए माइनस दो और माइनस छः बराबर माइनस आठ होता है, तो यहाँ पर हम लोग एक्स लगा लेंगे। एक्स लगाने के बाद यहाँ भी एक्स हो जाएगा, यानी इस माइनस आठ एक्स की जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, माइनस दो एक्स माइनस छः एक्स लिख सकते हैं। तो इसी को हम लोग यहाँ पर लिख देंगे, तो लिखेंगे थ्री एक्स स्क्वायर, इस माइनस आठ एक्स की जगह आपको क्या लिखना है, माइनस दो एक्स, ठीक, माइनस छः एक्स प्लस चार लिख दिए। अब आपको क्या करना है, कॉमन लेना है। इससे पिछले वीडियो में भी मैं कॉमन लेने बताया हूँ। एक तरीका है विस्तृत रूप, आप सबसे पहले क्या करिए, इसको आराम से विस्तृत रूप लिख लीजिए, उसमें आपको कभी गलत नहीं होगा। तो हम लोग भी इसको विस्तृत रूप लिख लेते हैं। थ्री एक्स स्क्वायर को क्या लिखेंगे, लिखेंगे तीन गुना एक्स गुना एक्स माइनस दो गुना एक्स लिख दिए। उसके बाद लिखेंगे माइनस दो गुना तीन गुना एक्स प्लस दो गुना दो, ये हो गया विस्तृत रूप। अब हमको कॉमन लेना है, तो यहाँ पर देखिए चार पार्ट हो गए, एक दो तीन चार। इस दो पार्ट में से पहले कॉमन लेना है, फिर उसके बाद इस दो पार्ट में से कॉमन लेना है। इन दोनों पार्ट में ध्यान से देखिए, आपको यहाँ पर भी एक्स नज़र आता है और यहाँ पर भी, ये गुना है, ये एक्स है, तो यानी ये एक्स यहाँ पर भी है और ये एक्स यहाँ पर भी है, इस दोनों से यही कॉमन होगा। फिर अगला में यहाँ पर इसमें भी दो है और इसमें भी दो, इन दोनों में कॉमन क्या हो जाएगा दो, तो यहाँ पर भी हम दो को घेर दिए हैं दोनों में।
जो कॉमन आएगा उसे हम लोग बाहर निकाल लेंगे। यहाँ पर x common था इसलिए x को हम लोग बाहर निकाल लेंगे, यानी लिखेंगे x। अब बचा क्या है, तीन गुना x, यानी तीन एक्स बचा अंदर, तो हम लोग लिख लेंगे तीन एक्स। बीच में माइनस है तो हम लोग लिखेंगे माइनस। फिर यहाँ पर देखिए x जो बाहर निकल गया, अब बचा क्या इसमें, ओनली फॉर दो, तो हम लोग लिखेंगे दो। अब इस ब्रैकेट को बंद कर देंगे। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ है माइनस और यहाँ है प्लस, तो सबसे पहले यहाँ माइनस कॉमन ले लीजिए। उसके बाद यहाँ क्या हो जाएगा, दो दोनों में था, इस दो को भी लिख दीजिए। लिखने के बाद अब बचा क्या, तीन गुने एक्स करेंगे तो थ्री एक्स, और ये माइनस प्लस क्या होगा, माइनस, और यहाँ पर क्या बचा, दो, तो इसको भी हम लोग लिख देंगे। लिख दिए। अब देखिए थ्री एक्स माइनस दो यहाँ भी है, थ्री एक्स माइनस दो यहाँ भी है, यानी दोनों को हम एक जगह लिख देंगे, यानी लिखेंगे थ्री एक्स माइनस दो। इसको आप कॉमन भी ले सकते हैं, वही बात हुआ। अब बचा क्या है, एक्स और माइनस दो बचा है, तो इसको भी हम लोग इस तरह लिख देंगे एक्स माइनस दो लिख दिए। तो इसका जो गुणनखंड आ जाएगा यही आ जाएगा इसका गुणनखंड, यानी इसी को आप लोग बहुत जगह देखिए एक्स माइनस दो इंटू थ्री एक्स माइनस दो भी लिखा रहता है। तो इससे आपको घबराना ना है, दोनों आंसर सही है। इसमें क्या है, दोनों आंसर सही है। अगर आपको कहीं ये भी लिखा रहता है या ये भी, दोनों सही है। अगर आप आसानी से बना सकते हैं इस तरह। आइए इसका हम लोग सेकेंड प्रश्न को देखने वाले हैं। इसका सेकेंड प्रश्न भी इसी तरह बनेगा, इसको भी हम लोग देखते हैं। तो ये यहाँ पर देखिए हमने सेकेंड प्रश्न लिखा है टू एक्स स्क्वायर माइनस ग्यारह एक्स प्लस बारह। सबसे पहले हम लोग क्या करना, अचल पद यहाँ बारह है और एक्स स्क्वायर का गुना कितना है दो, इन दोनों को गुना करना है। तो बारह गुना दो करेंगे तो कितना हो जाएगा चौबीस, तो हम लोग लिख देते हैं चौबीस। इस चौबीस को आप लोग तोड़ लीजिए, दो से तोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, दो एकम दो, दो दूनी चार, दो से दो छक बारह, फिर दो से दो तीन ही छः हो गया। इस चौबीस को आप क्या लिखिएगा, लिखिएगा दो गुना दो गुना दो गुना तीन। अब इसको इस प्रकार सजाइए कि आपको ग्यारह पुर जाए। देखिए सजाने में ही बहुत लोग को दिक्कतें होती है, तो इसको मैं आसान बना देता हूँ। इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले इसको पकड़िए, उसके बाद बाकी जो बचा है सबको लिखिए। दो गुना दो दूनी चार तिया बारह, यानी दो और बारह में ऐसा संबंध बनाएं कि ग्यारह पुर जाए तो दो में से बारह घटाएं तो दस पुरता है, मतलब माइनस दस, तो ये तो पुर नहीं रहा। अगला संबंध देखते हैं, यहाँ से यहाँ तक पहले लेते हैं, तो यहाँ से यहाँ तक क्या हो जाएगा चार, और इतना बचा कितना तो छः, तो यहाँ पर हो जाएगा चार और छः। इन दोनों को जोड़ घटा करेंगे तो कभी ग्यारह नहीं पूरेगा। फिर नेक्स्ट स्टेप हम लोग क्या करेंगे, अगला स्टेप बढ़ा देंगे, यहाँ तक ले लेंगे, तो यहाँ तक लेंगे दो दूनी चार, चार दूनी आठ, ये हो जाएगा आठ, और इधर बचेगा क्या तीन। देखिए गुना करने पर हमें चौबीस पुर जाता है, और आठ और तीन को इस प्रकार लिखेंगे कि ग्यारह भी पुर जाएगा। देखिए आठ और तीन को जोड़ते हैं तो ग्यारह पुर जाता है, लेकिन यहाँ माइनस ग्यारह चाहिए, इसका मतलब दोनों क्या होगा, घटा में होगा, यानी माइनस आठ होना चाहिए और माइनस तीन होना चाहिए, तब पुरेगा माइनस ग्यारह।
ठीक। अब देखिए सभी में x लगा दीजिए, यहाँ भी x लगा दीजिए, यहाँ भी x लगा दीजिए, यहाँ भी x लगा दीजिए, यानी माइनस ग्यारह एक्स की जगह आप लोग ये लिख सकते हैं। तो हम लोग भी वही करते हैं, यहाँ पर लिखेंगे क्या, लिखेंगे टू एक्स स्क्वायर, इस माइनस ग्यारह एक्स की जगह आपको लिख देना है माइनस आठ एक्स माइनस तीन एक्स, माइनस आठ एक्स माइनस तीन एक्स लिख दिए हम। उसके बाद लिखना है प्लस बारह, उसको भी हम लोग लिख दिए। देखिए अब आपको कॉमन लेना है, इससे पहले मैं कॉमन जो लिया था उसमें विस्तृत रूप का उपयोग किया था। अगर आपको विस्तृत रूप का उपयोग नहीं करना है, डायरेक्ट बनाना है, तब कैसे लीजिएगा। देखिए ध्यान से देखिए, इसमें दो है और इसमें जो है आठ में दो आता है, इसलिए आप दो तो कॉमन होगा ही। इस इसमें भी x नजर आता है, इसमें क्या होगा x है दो गो, और इसमें एक x है, यानी एक x common लेंगे जो दोनों में रहेगा। अब ऐसा कॉमन लेने के बाद अब देखिए टू एक्स स्क्वायर था, उसमें से टू एक्स कॉमन ले लिए, बचेगा क्या, x बचेगा, ठीक, माइनस। अब देखिए यहाँ पर आठ दो से जब भाग जाते हैं तो चार आता है, तो चार बचेगा, और x से जब इसको दीजिएगा तो ये तो कट ही जाएगा, यानी x minus चार हो गया। अब यहाँ माइनस कॉमन ले लेंगे, तीन कॉमन ले लेंगे, माइनस तीन कॉमन ले लिए। अब यहाँ पर क्या बचा है, x, तो लिखेंगे x, माइनस प्लस क्या होता है माइनस, ठीक। उसके बाद तीन से जब बारह में भाग दीजिए तो बचेगा कितना आपको चार, इस तरह बचेगा। अब इन दोनों को आपको सही से लिख लेना है। देखिए यहाँ पर है x minus चार और यहाँ पर भी है x minus चार, इसको आप लोग लिख सकते हैं x minus चार इंटू, अब बचा क्या है टू एक्स और माइनस तीन, इसको भी आप लोग लिख दीजिए टू एक्स माइनस थ्री, यानी हमने क्या लिखा x minus चार into two x minus three लिख दिए। अब इसी को आप लोग पहले इसी को भी लिख सकते हैं इस तरह भी two x minus three into x minus चार, दोनों ही आंसर सही हैं। इस तरह आप आसानी से गुणनखंड बनाना सीख गए होंगे। अगर आप शुरू से गुणनखंड बनाना नहीं जानते तो मैंने आपके इस चैनल पर शुरू से गुणनखंड बनाना सिखाया है। अगर आप एक भी, अगर कहीं भी दिक्कत होता है गुणनखंड बनाने में तो आप इस चैनल पर और आज इस वीडियो पर कमेंट जरूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, धन्यवाद।